लीजिए फ्रेंड्स, फिर से मैं आपके लिए एक बढ़िया सी रेसिपी लेकर आई हूँ। ये है चना मसाला, एकदम स्पाइसी, मसालेदार, चटपटा, जिसे देखते ही मुंह में पानी आता है। Hello friends, welcome back to myshaz kitchen. आज मैं आपके साथ चना मसाले की रेसिपी शेयर करूंगी। बहुत ही मज़ेदार है, बहुत ज़्यादा टेस्टी है फ्रेंड्स। आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। आज का वीडियो एंड तक देखें, पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो चलिए आज की चटपटी रेसिपी शुरू करते हैं। तो चना मसाला बनाने के लिए हमें लेना है चने। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल इतने चने लिए हैं जिसे मैंने ओवरनाइट भिगा लिया था। आधा बाउल इतना पानी इसमें डाला, आधा चम्मच इतना नमक, एक चौथाई चम्मच इतना हल्दी पाउडर डाल करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अभी गैस का फ्लेम मीडियम रखकर इसे हमें तीन से चार सीटियाँ लगानी है। चार सीटियों के बाद देखिए फ्रेंड्स, भाप पूरी तरीके से निकल चुकी है। ये देखिए चने बहुत ही अच्छे से पक चुके हैं फ्रेंड्स। आ, मैंने इसे हल्के हाथ से ही मैश किया इस तरह से उंगलियों से, तो ये अच्छे से मैश हो गया। ये देखिए, तो इसे तड़का लगाने के लिए एक कढ़ाई में मैंने दो table spoon इतना ऑयल डाल दिया है। ऑयल गर्म होते ही हम इसमें एक छोटा चम्मच इतना जीरा और राई डाल देंगे। जीरा और राई जैसे चटकने लगता है, एक छोटा चम्मच इतना अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है और इसे कुछ सेकंड के लिए चलाएंगे मीडियम फ्लेम पर। अदरक लहसुन का कच्चापन निकल जाए बस। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो medium size की बारीक कटी हुई प्याज, एक medium size का बारीक कटा हुआ टमाटर और दस से बारह करी पत्ते। एक बार इसे चला लेते हैं। इसे ज़्यादा भुनने की आवश्यकता नहीं है फ्रेंड्स। और कुछ मसाले हम इसमें ऐड करेंगे अभी। तो सबसे पहले दो चम्मच इतना लाल मिर्च पाउडर मैंने डाला है, छोटे चम्मच से तीखा आप अपने हिसाब से रखें। इसी के साथ एक छोटा चम्मच इतना धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच इतना garam masala, एक छोटा चम्मच इतना chat masala, एक छोटा चम्मच इतना भुना जीरा पाउडर और आधा छोटा चम्मच इतना हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच इतना नमक मैंने डाला है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें और बस इसे मीडियम फ्लेम पर एक मिनट तक भून लेंगे। प्याज और टमाटर की क्रंचीनेस हमें बरकरार रखनी है फ्रेंड्स, इसीलिए सिर्फ एक मिनट तक ही इस मसाले को हमें भूनना है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे बॉईल किए हुए चने। बहुत ही मज़ेदार इस तरीके से चना मसाला बनता है फ्रेंड्स। आप इसे एक बार मेरे तरीके से घर पे ट्राई करके देखिए। और इसे अच्छे से एक बार मैंने मिक्स कर लिया। अभी हम इसमें ऐड करेंगे आधे नींबू का जूस। आप यहाँ पर अमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और मिक्स करने के बाद अभी हमें इसे लो फ्लेम पर एक मिनट तक लीड से कवर करके रख देना है ताकि मसाले की बढ़िया सी कोटिंग चने के ऊपर आ जाए। ये लीजिए फ्रेंड्स, एक मिनट के बाद बढ़िया सा चना मसाला बनकर तैयार है। इसकी खुशबू से ही मुंह में पानी आता है फ्रेंड्स, बहुत ही मज़ेदार बनता है। यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ करके बढ़िया सा गर्मा गर्म हम इसे सर्व कर लेंगे। ऐसे चना मसाले को देखते ही मुंह में पानी आता है ना फ्रेंड्स, तो देर किस बात की, इसे आप घर पे ट्राई कीजिए, बनाइएगा, खाइएगा। इसके बाद मुझे कमेंट में बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले रेसिपी में। धन्यवाद।